Hello everyone, welcome back to my channel English with trick.
देखिए 25 नंबर तक हम ऑलरेडी one word कर चुके हैं। आज हम स्टार्ट करेंगे नंबर 26 से। तो चलिए देख लेते हैं नंबर 26 क्या है हमारा। डेट कॉजेज डेथ, यानी जो मौत का कारण बनता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं फैटल, यानी कि घातक। अब देखिए फैटल मीन्स होता है कि मतलब किसी का जो मरना होता है वो जो तय होता है एक तरीके से, वही क्या होता है हमारा फैटल होता है। जैसे इन भाई साहब को देखो दिल का दौरा पड़ा हुआ है, है ना, पता चल रहा है साफ साफ कि दिल में कुछ प्रॉब्लम हो रही है, तो इनकी जो है मौत है ना निश्चित है। वही क्या हो गया, कुछ ऐसी चीज़, ऐसा आपको अटैक या ऐसी घातक चीज़ जो आपके मौत का कारण बने, वही क्या कहलाता है हमारा फैटल कहलाता है। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट हमारा 27 नंबर का क्या है हमारा 27 नंबर का, the animals of a particular region, यानी किसी विशेष क्षेत्र के जानवर को हम क्या कहते हैं? देखिए उसे हम बोलते हैं फौना, यानी कि जीव। ये देखिए आप ये समझिए कि जैसे मानिए ये है अफ्रीका, है ना, अफ्रीका के ये भी जो भी जानवर आपके हैं वो आपके क्या कहलाते हैं, एक विशेष क्षेत्र के जानवर यानी कि फौना कहलाते हैं। और ऐसे ही एक होता है फ्लोरा। देखिए आगे है ये, नेक्स्ट देखेंगे, देखिए आगे है एक फ्लोरा। जैसे ये जानवर होता है जैसे हम फौना कहते हैं, ऐसे ही किसी विशेष क्षेत्र के पेड़ पौधे क्या कहलाते हैं, फ्लोरा कहलाते हैं, है ना। कर लेते हैं hand to hand twenty eight number का, the plants of a particular region क्या कहलाते हैं, किसी विशेष क्षेत्र के पौधे क्या कहलाते हैं, वो आपका कहलाते हैं फ्लोरा यानी कि वनस्पति। अब देखिए ये मैंने ये जो पिक्चर है इसलिए लगा रखी है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। देखिए ये जो है इतना हिस्सा, ये क्या है फ्लोरा, और ये क्या है फौना, यानी कि ये जो जीव जंतु हैं किसी विशेष क्षेत्र के वो क्या हो गए आपके फौना हो गए, और ये किसी क्षेत्र के विशेष पेड़ पौधे ये क्या हो गए आपके फ्लोरा हो गए। ओके, आई होप समझ में आ गया हो। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा 29 नंबर का, क्या है हमारा 29 नंबर का, देखिए that can be easily broken, जिसे आसानी से तोड़ा जा सके उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं फ्रेजाइल, यानी कि नाजुक, जो बहुत ही नाजुक चीज़ होती है जिसे हैंडल विद केयर रखने के लिए बोला जाता है। जैसे देखिए ये कांच का गिलास है, ठीक है, अब ये बहुत ही नाजुक चीज़ होती है, जरा सा भी हाथ से छूटा कुछ भी हुआ तो ये तुरंत क्या होगी, टूट जाएगी। इसे कैसे रखा जाता है, इसे रखा जाता है हैंडल विद केयर। तो बहुत ही नाजुक कोई चीज़ जो होती है उसे क्या बोला जाता है, उसे बोला जाता है फ्रेजाइल। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट हमारा थर्टी नंबर का क्या है हमारा थर्टी नंबर का, animals which live in a flock used for human being also, वे जानवर जो झुंड में रहते हैं और ये किसके लिए यूज़ किया जाता है, ये मनुष्यों के लिए भी यूज़ किया जाता है। इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम बोलते हैं ग्रेगेरियस। क्या बोलते हैं, ग्रेगेरियस, यानी कि झुंड में रहने वाला। देखिए पिक्चर देखिए, ये जो जानवर है ये झुंड में है, है ना, झुंड में है ना। ऐसे ही जो भी जानवर झुंड में रहते हैं या जो भी मनुष्य झुंड में रहते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, उन्हें हम बोलते हैं, उनके लिए एक one word यूज़ किया जाता है। क्या one word यूज़ किया जाता है, ग्रेगेरियस। ओके, आई होप सारी चीज़ें समझ में आई हो, क्लियर हुई हो। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, thank you very much.